Hi everyone, my name is Sakshi and this is our first session in microeconomics. अब हर बुक के पहले चैप्टर की तरह इसकी भी शुरुआत होती है इंट्रोडक्शन से। Microeconomics दरअसल Economics का ही एक पार्ट है और इसीलिए आज की वीडियो में हम लोग ज़्यादातर Economics पे फोकस करेंगे और उसके बारे में सीखेंगे। तो क्या है ये Economics, आइए शुरू करते हैं। आपसे कहा जाता है कि Economics एक economy को और उसके अंदर की दूसरी चीज़ों को स्टडी करने को बोलते हैं। Economics is the study of the economy and its different variables. आपने कहा बहुत बढ़िया, पर ये कौन बताएगा कि economy किस चिड़िया का नाम है? अजी मैं बताती हूँ। Economy हमारे आसपास की उस सराउंडिंग को कहते हैं जो कि हमें resources प्रोवाइड करती है। अब resources का क्या करेंगे? उनको यूज करके हम बिजनेस करते हैं, उस बिजनेस से हम पैसे कमाते हैं और उन पैसों से हम अपना घर चलाते हैं। तो देखा जाए तो economy ही वो सिस्टम है जो कि हमें पैसे कमाने में देती है। An economy is a system which provides people the means to work and earn a living. ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि हमें काम करने देता है और पैसे कमाने का मौका देता है। अब जो हम ये इतनी देर से कह रहे हैं कि ये काम करने का मौका देती है, काम करने देती है, तो क्या है ये काम जो एक economy में होता है? एक economy के इस पैसे कमाने देने के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए हर economy में तीन काम होने जरूरी है, तीन प्रोसेसेस जरूरी होते हैं और उन्हीं तीन प्रोसेसेस को हम vital processes of the economy कहते हैं। वो तीनों हैं production, consumption, investment. Production समझते हो ना, इनपुट को आउटपुट बनाना, रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड बनाना, बेसिकली resources जो अपनी सोसाइटी में मिल रहे हैं उन resources को लेके उनसे एक ऐसी कंज्यूमेबल आइटम बना देना जो किसी ना किसी के यूटिलिटी की हो, किसी ना किसी के काम आ सके, वो होता है Production. अब Consumption क्या होता है? Consumption बेसिकली खरीदारी को कहते हैं। कौन लोग किस चीज को खरीद रहे हैं, किन किन फैक्टर्स से चीजों की डिमांड पे फर्क पड़ता है, कौन सी चीजें अमीर लोग ज्यादा खरीदते हैं, कौन सी चीजें गरीब लोग ज्यादा खरीदते हैं, क्या मार्केट में गरीब लोगों के खरीदने के लिए चीजें हैं, यही सब आता है Consumption में। अब आ जाते हैं investment पर। Investment होता है पैसे लगाना। हम अपने बचे हुए पैसे किसी ना किसी कंपनी में या किसी बैंक में डाल देते हैं जिससे कि वो economy में वापस आ जाता है, इसी को कहते हैं investment. Investment को ना कैपिटल फॉर्मेशन भी कहा जाता है, क्योंकि जब आप देखो किसी कंपनी में पैसे लगा रहे हो तो आप एक तरह से उनकी कैपिटल फॉर्म कर रहे हो या फिर बना रहे हो या बढ़ा रहे हो, इसीलिए economy के लेवल पे इसको कैपिटल फॉर्मेशन भी कहते हैं। तो हमारे तीन वाइटल प्रोसेसेस हुए एक economy में, क्या क्या? Production, consumption and investment या फिर कैपिटल फॉर्मेशन।
हमने अब तक सीखा economy क्या होती है और उसके वाइटल प्रोसेसेस क्या होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो, economy होती है, वो resources प्रोवाइड करती है, उसके अंदर तीन वाइटल प्रोसेसेस होते हैं, ये सब सही है, सब चल रहा होता है, तो फिर उसे पढ़ना क्यों है? चलने दो ना ऐसे ही। अब पढ़ना इसलिए है क्योंकि हर economy में प्रॉब्लम्स होती हैं, हम लोग Economics को यूज करके उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। अब प्रॉब्लम्स क्यों होती हैं कि economy में? अब प्रॉब्लम ये है कि resources जो है ना economy में वो लिमिटेड है। जैसे अभी वाटर को ही ले लो, वाटर जितना भी इस प्लानट पे है वो एक लिमिटेड अमाउंट है, राइट? अब मान लो कि लोग जितना पानी है उससे ज्यादा की डिमांड करने लग गए तो फिर शुरू हो जाएगी प्रॉब्लम। तो मेन रीजन क्या हुआ economic problems के पीछे? वो हुआ scarcity, resources की कमी होना। दुनिया की कड़वी सच्चाई है scarcity. क्या होती है scarcity? अब कोई भी चीज की, कोई भी रिसोर्स की जब सप्लाई काफी कम होती है और डिमांड काफी ज्यादा होती है तो उसी को हम कहते हैं scarcity. Scarcity refers to the limitation of supply in relation to demand of a commodity. अब क्योंकि scarcity होती है, क्योंकि resources कम होते हैं, इसीलिए जितने भी अवेलेबल resources हैं उनको ढंग से यूज किया जाना चाहिए, उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन किया जाना चाहिए। और इसी optimum utilization of available resources को हम कहते हैं इकोनोमाइजिंग ऑफ resources. Resources पे Economics यूज करना, तो इसीलिए इकोनोमाइजिंग ऑफ resources. अब scarcity है ना यूनिवर्सल होती है, हर आदमी को, हर ऑर्गेनाइजेशन को, हर कंट्री को scarcity फेस करनी पड़ती है, क्योंकि जो भी resources होते हैं वो तो सारे के सारे लिमिटेड ही होते हैं ना, वांट्स तो हमारी बढ़ती ही रहती हैं, तो scarcity यूनिवर्सल होती है। ठीक है, यहाँ तक हमने पढ़ा scarcity के बारे में, root cause of economic problems. लेकिन scarcity इकलौती प्रॉब्लम नहीं है हमारी, उसके साथ उसके दो चचेरे भाई भी होते हैं। अब क्या है ना, देखो resources तो लिमिटेड हैं ही, लेकिन जो ह्यूमन वांट्स होती हैं वो अनलिमिटेड होती हैं। अब हमारी एक वांट सेटिस्फाई होती नहीं कि दूसरी खड़ी हो जाती है। बस एक ही राहत है कि ह्यूमन वांट्स प्रायोरिटीज में अलग-अलग होती हैं। मतलब क्या कि सबकी सबकी इंटेंसिटी सेम नहीं होती, कोई ना कोई हमें ज़्यादा चाहिए, कोई हमें नहीं भी मिलेगी इस टाइम पे तो चल जाएगा, इस तरह से। और वही हमें हेल्प करता है डिसाइड करने में कि हम कौन से रिसोर्स को इस टाइम पे कैसे यूज़ करेंगे। और यही हमें लाता है हमारी तीसरी प्रॉब्लम पे कि resources के ऑल्टरनेट यूजेस होते हैं। मतलब एक रिसोर्स का सिर्फ एक यूज होता तो, तो हम वही यूज कर लेते उसका, लेकिन नहीं, एक रिसोर्स के कई यूजेस हो सकते हैं, तो हमें चूज करना पड़ेगा कि कौन सा यूज करें। ये हमारी तीन प्रॉब्लम्स होती हैं, scarcity of resources, unlimited human wants and alternative uses of resources. एक काम करते हैं, इसको ना हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, बहुत मजा आएगा। देखो ये है रोहित, रोहित का आज बर्थडे है, तो रोहित के पापा ने उसको दस हजार रुपए, नहीं दस हजार तो ज्यादा हो गया, रोहित के पापा ने उसको पांच हजार रुपए दिए, ठीक है।
बोले, जा बेटा, जा, जी ले अपनी जिंदगी। रोहित पहले तो बहुत खुश हुआ, फिर उसे रियलाइज हुआ पांच हजार रुपए में वो कर क्या क्या लेगा। उसको तो नए जूते खरीदने थे बर्थडे पे, वही अपने आप में पांच हजार के आ जाएंगे। लेकिन वो चाहता था कि वो अपने दोस्तों को पार्टी भी दे, नहीं दी तो वहीं से जूते पड़ जाएंगे। और तीसरा, उसने सोचा था कि वो साल के एंड में जाके एक घड़ी खरीदेगा, तो उसे उसके लिए सेव भी करना था। अब वो तीनों चीजें तो कर नहीं सकता पांच हजार रुपए में। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि उसके resources, उसके पांच हजार रुपए कम है, scarcity ऑफ resources है उसके पास। लेकिन पांच हजार रुपए मिलना बुरी बात नहीं थी, वो अच्छी बात थी, लेकिन उसकी ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड है। उसको जूते भी खरीदने हैं, उसको पार्टी भी करनी है, उसको घड़ी के लिए पैसे भी बचाने हैं। और ऑल्टरनेट यूज है, मतलब कि पैसों से ये तीनों चीजें खरीदी भी जा सकती हैं। अगर सिर्फ एक हो सकता तो वो करके काम निपट जाता, बट नहीं। तो इसी वजह से रोहित दुविधा में आ जाता है। हम एक काम करते हैं, ऑल्टरनेट यूज वाले को ना एक और एग्जांपल से समझते हैं। मान लो कि कोई एक रिसोर्स है वाटर, मान लो वाटर है। जैसा हमने कहा था वाटर तो इस धरती पे लिमिटेड है, बट अगर वाटर सिर्फ और सिर्फ ड्रिंकिंग के लिए यूज होता तो क्या होता भाई, जितना पानी है और जितनी पॉपुलेशन है उसके हिसाब से बांट लो सब लोग, जिसको जितना मिला वो उतना पानी पी लेना, काम खत्म होएगा। बट नहीं, अगर इतनी आसान बात होती तो Economics पढ़ने की जरूरत क्या थी। वाटर को तो भाई हम यूज करेंगे बाथिंग में भी, उसके अलावा इंडस्ट्रियली हम उसको यूज करेंगे मशीनरी ऑपरेट करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, और भी कुकिंग शुकिंग बहुत सारे काम होते हैं वाटर के। और इसी वजह से हम दुविधा में पड़ जाते हैं कि भाई किस काम में लगाएं उसको। तो हमें यहाँ पे चूज करना है कि कौन से वाले काम में किस रिसोर्स को यूज किया जाए कि ज्यादा से ज्यादा हमारी वांट्स सेटिस्फाई हो सके। और यही है economic problem. Economic problem is actually a problem of choice. देखो अब हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Economic problem is a problem of choice involving satisfaction of unlimited wants out of limited resources having alternative uses. ये सारा हम कवर कर चुके हैं, यहां तक समझा सबको? वेल, अगर समझा तो ये सवाल का जवाब दो। The law of scarcity, इसका कौन सा वाला ऑप्शन सही है? The law of scarcity does not apply to rich developed countries, या फिर the law of scarcity applies only to the less developed countries, या फिर law of scarcity implies that consumers wants will be satisfied in a socialistic system, या फिर law of scarcity implies that consumers wants will never be satisfied completely. एक काम करते हैं, आपको पांच सेकंड मिल रहे हैं, फटफट जाके कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लिख के आओ, में मिलाएंगे किस किस का सही आया। हो गया? चलो अब कंटिन्यू करते हैं। अभी तक हमने समझा कि economy में प्रॉब्लम्स क्यों होते हैं, कि भाई scarcity ऑफ resources रहता है, unlimited wants रहती हैं, alternative uses ऑफ resources रहते हैं। ये सारे हो गए रीजंस क्यों economy में प्रॉब्लम्स होते हैं। अब हम जानेंगे कि क्या होते हैं वो प्रॉब्लम्स।
उसको तीन कैटेगरी में बांटा गया है। बहुत आसान है, समझते हैं। पहला है what to produce, फिर how to produce, फिर for whom to produce. मतलब क्या, देखो पहला क्या है ना, हमारी दिक्कत क्या है कि हमारे resources लिमिटेड थे, वहीं से शुरू हुए थे हम, है ना। तो हमारी दिक्कत ये है कि उन resources से हम क्या बनाएं और क्या नहीं बनाएं, क्योंकि हमने कहा था कि हम चाहते हैं हमारी मैक्सिमम वांट सेटिस्फाई हो जाए, है ना। तो what to produce, किस कमोडिटी को बनाया जाए, ये हमारा एक पार्ट है। दूसरी चीज आती है कि जो भी कमोडिटीज तुम चूज कर रहे हो अलग अलग, उनमें से किस कमोडिटी को कितना बनाया जाए। अब जैसे चीजें तो देश की रक्षा के लिए, डिफेंस के लिए बनानी भी जरूरी है और आम लोगों की Consumption के लिए मतलब सिविल गुड्स भी बनाने जरूरी है, लेकिन किसको कितना बनाया जाए वही हम डिसाइड करते हैं what to produce में। तो basically it is a problem of allocation of resources. अगर देखा जाए तो what to produce is a problem that involves selection of goods and services to be produced and the quantity of to be produced of each selected commodity. ये हमने डिस्कस कर लिया अच्छे से, है ना। अभी आगे बढ़ते हैं how to produce. अब how to produce है कि भाई कैसे बनाया जाए, कौन सी टेक्निक यूज की जाए बनाने के लिए, क्योंकि दो टेक्निक्स होती हैं। देखो मोटा मोटी अगर हम देखें, एक होती है लेबर इंटेंसिव टेक्निक, दूसरी होती है capital intensive technique. Labour intensive technique होती है जिसमें लेबर ज्यादा यूज होती है, उसके नाम में ही लेबर आ रहा है। तो ये उन इकोनॉमीज में किया जाता है जहां पे लोग ज्यादा इजीली अवेलेबल होते हैं। तो इससे क्या फायदा होएगा, एक तो लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी और क्योंकि लोग ज्यादा इजीली अवेलेबल हैं तो चीप होगी लेबर, तो तुम लोग का काम भी आसानी से हो जाएगा, सस्ते में हो जाएगा। ये है लेबर इंटेंसिव टेक्निक। दूसरी आती है अपनी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, मतलब कि कैपिटल ज्यादा यूज होती है, मतलब पैसे ज्यादा ज्यादा यूज होते हैं। पैसे ज्यादा यूज करके क्या करोगे तुम, मशीनरी पे डिपेंडेंट हो जाओगे, मतलब तुम्हारा ज्यादातर काम ऑटोमेटिक चलेगा, तो इसमें लेबर कम लगती है तुम्हारी। ये उन कंट्रीज में होता है जिनमें लोगों के पास पैसे ज्यादा होते हैं और लोग उस कंट्री में कम होते हैं, तो क्योंकि लोग कम हैं उनकी वैल्यू ज्यादा होती है, तो जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उनके लिए ज्यादा आसान पड़ता है कि वो एक बारी में थोड़ा investment करके मशीनरी खरीद लें और उससे बना लें अपने goods and services, instead of एक एक बंदे को हायर करके उससे काम करवाएं। ये हो गई अपनी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक। तो how to produce में बस तुम्हें यही डिसाइड करना है कि कौन सी वाली करनी है। How to produce means selection of technique to be used for production of goods and services. ये हो गई हमारी दूसरी प्रॉब्लम। अब आते हैं तीसरी पे। तीसरी क्या है, for whom to produce. हम बना किसके लिए रहे हैं, मतलब कंज्यूमर्स के लिए बना रहे हैं, लेकिन कंज्यूमर्स कौन है हमारे? क्या हम रिच के लिए बना रहे हैं, क्या हम पुअर के लिए बना रहे हैं? अब देखो अगर रिच के लिए बनाएंगे तो हम उनसे ज्यादा पैसे ले सकते हैं एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, लेकिन उन्हें पसंद आना चाहिए पहली चीज। दूसरी चीज है कि किसी भी economy में रिच लोग होते ही कम है, तो तुम्हारी क्वांटिटी कम बिकेगी। अगर पुअर के लिए बनाते हो तो माना कि कम प्राइस रखने पड़ेंगे तुम्हें, लेकिन तुम्हारी वॉल्यूम ज्यादा हो जाएगी सेल्स की, तो वो भी अच्छी चीज़ है। तो तुम्हें ये देखना है कि एक economy में किसके लिए ज़्यादा Production होता है, या एक बैलेंस होना चाहिए दोनों के बीच में, ताकि तुम्हारा जीडीपी सही से रहे और distribution of goods and services भी अच्छे से हो पाए पूरी economy में।
तो बस एक सही से डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए, यही है ये problem. For whom to produce is a problem of selection of the category of people who will ultimately consume your goods. ये थी हमारी तीन प्रॉब्लम्स। क्या थी? What to produce, how to produce, for whom to produce. बस यहाँ तक समझे? समझे तो वापस से क्विज आ गई। चलो देखते हैं। Capital intensive technique would get chosen in a labour surplus economy, capital surplus economy, developed economy, developing economy. Easy है ना? अगर आ गया तो तुम्हें पता है क्या करना है। फटफट जाओ कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लिखो और हम डिस्कस करेंगे कि आंसर्स क्या-क्या थे। जाओ, हो गया? चलो एक बार देख लेते हैं कि हमने आज क्या-क्या सीखा है। पहली चीज वाज कि economy क्या होती है, वो जो कि हमें resources प्रोवाइड करे। दूसरा था economy में प्रोसेसेस क्या होते थे, production, consumption, investment. Investment को हम कहते हैं कैपिटल फॉर्मेशन, ठीक है। फिर हमने सीखा कि हर economy में प्रॉब्लम्स होती हैं। क्यों होती हैं वो प्रॉब्लम? तीन रीजंस बताए थे हमने। पहला scarcity, दूसरा unlimited wants, तीसरा ऑल्टरनेट यूजेस ऑफ resources, ये भी बढ़िया है। और चौथा हमने सीखा कि central problems of an economy, एक economy में प्रॉब्लम्स होती क्या हैं, what to produce, how to produce, for whom to produce. Sorted. चलो अब एक बार आंसर्स डिस्कस कर लेते हैं। पहला जो हमारा क्वेश्चन था उसका आंसर था option D, the law of scarcity implies that consumers wants will never be completely satisfied. यही तो हमने डिस्कस किया था कि भाई resources कम होते हैं और वांट्स तो बढ़ती ही रहती हैं, तो किसी इंसान को ना पूरी तरह खुश नहीं कर सकते हो तुम। और दूसरा क्वेश्चन, उसका आंसर है B, capital intensive technique would get chosen in a capital surplus economy. ये भी हमने डिस्कस किया था कि अगर तुम्हारी कैपिटल ज्यादा है, अगर लोगों के पास पैसे ज्यादा हैं तो तुम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज करोगे, तो तुम मशीनरीज यूज करोगे, चाहे उसका मतलब हो कि तुम स्टार्टिंग में ज्यादा investment करो, क्योंकि बाद में रिटर्न्स भी तो ज्यादा ही मिलेंगे ना। तो बस ये थी आज की क्लास। ये चैप्टर अभी पूरा नहीं हुआ है, चैप्टर अभी बाकी है, वो हम अगली वीडियो में करेंगे। तब तक बस दिल लगा के पढ़ते रहो और कोई भी डाउट्स हो तो मेरे को कमेंट्स में ही बोल देना। मिलते हैं अगली क्लास में और हैप्पी स्टडीइंग, बाय बाय।